दोस्तों, आप सभी का स्वागत है और इस हफ्ते हमारे मेहमान हैं एक बहुत ही स्पेशल स्टार कम पॉलिटिशियन। जी हाँ, हफ्ते हमारे साथ हैं एक ऐसे सुपरस्टार अपने जमाने के जिन्होंने शुरुआत करी करियर की एक विलेन यानी खलनायक की तरह, लेकिन बन गए बहुत जल्दी हीरो। और फिर जब वो फिल्मी पर्दे से उतरे तो सीधे आए पॉलिटिकल कैनवस, पॉलिटिकल पर्दे पे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं the very special shotgun Shatrughan Sinha की। Thank you very much Shatrughan Sinha साहब for coming to our studios.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सबसे पहले तो बताइए कि हमने आपका इंट्रोडक्शन दिया कि ज़बरदस्त एक्टर, ज़बरदस्त स्टार और अब ज़बरदस्त राजनेता भी, तो कौन सा कैरेक्टर ज़्यादा पसंद है आपको खुद को?
देखिए, ये तीनों चीज़ें मिली हुई हैं। वैसे ये ज़रूर है कि फिल्म फर्स्ट लव यानी पहला प्यार ही नहीं, बल्कि दुनिया में ये जो मेरी पहचान बनी है वो फिल्मों के ज़रिए ही बनी है। फिल्मों में तथाकथित सफलता या तथाकथित कामयाबी की वजह से। ये बात दूसरी है कि जीवन में सम्मान मिला, मान मिला या कई बार थोड़ा अपमान भी मिला, तो वो सामाजिक जीवन में या राजनीतिक जीवन की वजह से।
<laughs> बहुत अच्छी तरह से आप अपनी बात को रखते हैं शत्रुघ्न सिन्हा जी। अच्छा, ये बताएं सबसे पहले कि एक आपके साथ नाम और जुड़ा था जब हम आपको एक उभरते हुए और फिर उभरे हुए और फिर इस्टेब्लिश स्टार की तरह देखते थे, शॉटगन।
धन्यवाद।
तो ये शॉटगन क्या क्या किस्सा था? मतलब क्या आप बाकायदा कोई छोटी गन अपने साथ लेके चलते थे <laughs> या कोई बड़ा धमाका करने वाली गन लेके चलते थे?
मैं जितना धमाकेदार खामोश पर्दे पे दिखता हूँ या फिल्मों में दिखता रहा, उतना ही मैं शांत प्रेमी हूँ अपने जीवन में। मेरे नाम जो शॉटगन का जिक्र किया, दरअसल ये कुछ दो तीन कारणों से नाम पड़ा। एक तो मेरा नाम जो है बहुत टंग ट्विस्टर है, Shatrughna Prasad Sinha, S H A T R U G H N A. फिर मैंने सोचा शत्रुघ्न सिन्हा चलेगा कि नहीं चलेगा। लोगों ने कहा नहीं, थोड़ा टंग ट्विस्टर ज़्यादा है, इसलिए कुछ आसान करो। मैंने कहा नाम बदलूंगा नहीं, काम चलेगा तो नाम चलेगा। इसलिए मैंने शत्रुघ्न को हटाकर या थोड़ी हेर फेर करके शत्रुघ्न कर दिया, S H A T R U G H A N instead of S H A T R U G H N A.
hmm,
कुछ अंग्रेजी के अखबार और विशेषकर एक
मैगजीन थी शायद, स्टार डस्ट।
मैगजीन स्टार डस्ट, उन्हें लगा कि बहुत ये शत्रुघ्न और एक जैसा रोल करता रहा मैं, मार धार और अदायगी से भरपूर फिल्में शुरू शुरू में खलनायक बना।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अब शांत प्रेमी हूँ मैं रियल लाइफ में नहीं बल्कि रियल लाइफ में, मगर रियल लाइफ में तो बहुत उद्दंड और चंचल और मार धाड़ वाला रोल करता रहा।
इसलिए इन सारी बातों को मिलाकर एक नया नाम जो बहुत करीब रहा उसके कैरेक्टर के भी, रोल्स के भी और मेरे असली नाम के भी, शॉटगन, उसका इजाद हुआ।
हम्म, और शत्रुघ्न सिन्हा साहब एक बात और भी बड़ी दिलचस्प थी कि जिस ज़माने में आप आए थे तो एक ख़ास किस्म के जिनका फिल्मी भाषा में हम कहते थे बड़े चॉकलेटी हीरोज़ की ज़माना था, चिकने चुपड़े, ज़्यादा लंबे चौड़े भी नहीं, बिल्कुल क्लीन शेवन, और आप अपने ये स्कार के साथ और फिर मूछों के साथ और एकदम चिकने चुपड़े कहना भी आपके लिए मेरे ख्याल से अतिशयोक्ति होगी एक तरह की अगर वैसे कहें।
<laughs>
उसके बावजूद ऐसा उफान, ऐसा क्रेज़, ऐसा ज़बरदस्त शत्रुघ्न सिन्हा की दीवानगी थी और है कई जगह। तो ऐसा मतलब आप क्या समझते हैं?
मैं
आपने कभी सोचा तो होगा यार ये मेरे में ऐसा क्या है, मैं जब देखता हूँ तो समझ में तो नहीं आता, लेकिन लोग इतने पागल क्यों हैं?
हाँ, वैसे कई लोग मुझसे कहते हैं और कहते थे ज़्यादा देख करके क्या मैं एक्टर बन सकता हूँ? मैं कहता था अगर मैं बन सकता हूँ तो कोई भी बन सकता है। ये सही है कि जब मैं ग्रेजुएशन करने के बाद, एक्टिंग की ट्रेनिंग लेने के बाद जब मैं पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट से बाहर आया तो मैं बहुत घबराया हुआ था कि क्या करूँगा, मेरे दूर दराज का रिश्तेदार भी आज तक कोई फिल्मों में नहीं, गॉडफादर तो दूर की बात, उसका साया तक नहीं। और जबकि ऊपर से मेरी ये शक्ल कटी फटी कटी फटी शक्ल, बड़ी बड़ी आंखें, बड़ी बड़ी मूछें, और मैंने कहा कि नहीं, जिस तरह नाम नहीं बदलूंगा उस तरह कई लोगों ने कहा प्लास्टिक सर्जरी करवा लो, चेहरा ठीक करवा लो, स्कार ठीक करवा लो। कि एक बार देवानंद ने कहा कि नहीं, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, अगर तुम जिस दिन स्टैब्लिश हो जाओगे, जिस दिन तुम्हें लोग प्यार करने लगेंगे, तो तुम्हारी खामियों से भी प्यार हो जाएगा, तुम्हारे स्कार से भी प्यार हो जाएगा, यही चीज़ें तुम्हारी अदाएं बन जाएंगी, यही चीज़ें तुम्हारा स्टाइल बन जाएगा। और ऐसा हुआ। जीवन में आगे बढ़ना है और ख़ासकर फिल्म फिल्म उद्योग में आना है तो अपने आप को सबसे बेहतर साबित करके दिखाओ। किसी वजह से अपने आप को सबसे बेहतर साबित करके नहीं दिखा सकते हो तो अपने आप को सबसे भिन्न साबित करके दिखाओ। Prove yourself better than these people. In case you don't prove yourself better than these people, certainly prove yourself different than these people. और यही बात है श्रीवास्तव जी कि आप देखते होंगे आज जगह जगह आप लोग शत्रुघ्न सिन्हा की नकल करते हुए देखते हैं, एक एक स्टाइल को आप हर जगह देखते हैं और सुनते हैं। खामोश खामोश आज इंटरनेशनल एक सिग्नेचर ट्यून बन गया है, लेकिन आप सब तरफ देख रहे हैं शत्रुघ्न सिन्हा की नकल करते हुए लोगों को, लेकिन आपने आज तक शत्रुघ्न सिन्हा को किसी की नकल करते हुए नहीं देखी होगी। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है।
क्या बात है। मुझे अभी वो दिन याद आ रहे हैं जब आपकी शुरुआती पिक्चरें रिलीज़ हो रही थी और एक बहुत अर्ली मूवीज़ में से आपकी थी मेरे अपने, विनोद खन्ना और Shatrughan Sinha. That was a landmark movie.
जी, बहुत अच्छी फिल्म थी। हाँ हाँ
गुलजार साहब की फिल्म थी और दोनों अपने आप में विनोद खन्ना साहब भी बड़े ज़बरदस्त स्टार रहे।
जी जी जी।
और कैसा था, मतलब how was the tuning then मतलब आप बिल्कुल न्यू कमर थे तब?
आ, बिल्कुल न्यू कमर था और यूँ कहें कि कुछ फिल्में मेरी आ चुकी थी, मेरा जिक्र हो चुका था, तारीफ हो रही हो रही थी, चर्चे हो रहे थे चारों तरफ। फिल्में मेरी आई थी जो थोड़ी महत्वपूर्ण हुई, खिलौना, उसके पहले भाई होता ऐसा, रामपुर का लक्ष्मण।
ये सब आ चुकी थी इससे पहले? I am sorry then.
हाँ, और Gambler, नहीं नहीं, बट उस उस अभी स्टार नहीं बना था, मैं कहना चाहूँ
Hmm. रामपुर का लक्ष्मण में आप स्टार बन चुके थे? क्योंकि मुझे ध्यान है हॉल में जब आप रणधीर कपूर के घूंसे मारते लोग ताली बजाते थे।
असली माइन
ऐसा पहली बार होता था कि विलेन विलेन पिटाई करे हीरो की।
मेरा ख्याल है वो आस आस हाँ आसपास की फिल्म थी, लेकिन स्टारडम ओवरनाइट जिसे कहते हैं वो मेरे अपने से हासिल की। एंट्री पे जो क्लैप होनी शुरू हुई और आप तमाम लोगों ने, चाहे मीडिया ने या हर तरफ लोगों ने क्लेम किया कि पहली बार कोई आदमी पर्दे पे आता और ख़ासकर विलन के रोल में आया, लोगों लोगों ने तालियां बजाई। विलन ने हीरो की पिटाई की, विलन को ताली मिली, हीरो ने विलन की पिटाई की, हीरो को गाली मिली। <laughs> ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। देश विदेश के अखबारों ने भी लिखा है इसको। जैसे आपने कहा विनोद खन्ना मुझे बहुत पसंद थे, आज भी हैं। एक शॉट था क्लाइमेक्स के पहले लड़ाई करने का, कैमरा ऑन कर दिया और गुलजार ने कहा भिड़ जाओ आपस में, दोनों जवान हो, दोनों यंग लड़के हो, भी भिड़ जाओ, और दोनों आपस में भिड़ गए। हार्डली एक या डेढ़ मिनट का शॉट होगा और मैं शॉट जब कट हुआ तो कम से कम दस पंद्रह मिनट तक मैं खुद भी और मैंने देखा विनोद खन्ना भी, यूं समझिए मुहावरे की भाषा में कि कुत्ते की तरह हाँफ रहे थे। फिर मैं थोड़ा चिंतित हुआ, सोचने लगा ये इतनी जवानी, भरपूर जवानी, करीब के जवानी के कगार पे यूं कहें, और स्टैमिना ये कि इतनी देर तक हाँफ रहे थे। तब हमने कहा कारण एक ही, हम दोनों सिगरेट पीते थे। हमने कहा इसके पीछे एक ही कारण है, तंबाकू और सिगरेट का सेवन। और उस दिन से मुझे फिक्र हुई और करते करते चंद सालों के बाद ना मैंने सिगरेट बंद कर दिया, बल्कि दुनिया में जा जाकर इसका मैं प्रचार और प्रसार करता रहा इस अभियान को लेकर कि तंबाकू सेवन बंद करो, तंबाकू आपकी सेहत के लिए ख़राब है, आपके परिवार के लिए ख़राब है, आपके समाज और आपके देश के लिए ख़राब है। बहुत अच्छा था।
ये बताएं कि आप खुद ज़्यादा क्या एंजॉय करते थे? क्योंकि कई बार लोगों को ये भी लगता था, दो तीन फिल्में हैं, कालीचरण है, विश्वनाथ है, लेकिन जो आपका कैरेक्टर होता था या जो रोल होता था वो रियली ज़्यादा डिफरेंट और अलग, या आपकी पर्सनालिटी पूरी तरह से जो निखर के आती थी वो विलेन में ज़्यादा आती थी, कई लोगों का ये मानना है। आपको खुद को क्या लगता था?
विलन नहीं कहूँगा, क्योंकि विलन तो देखिए मैं विलन बनने तो गया नहीं था,
हाँ मतलब भाई वो तो आप उस फिल्म के भी नायक ही हो जाते थे, बट हम ट्रेडिशनल सेंस में बात कर रहे हैं कि हीरो और विलेन।
हो जाते थे हाँ। ट्रेडिशनल सेंस में अगर कहें तो मुझे सही मानों में नेगेटिव या बागी कैरेक्टर, वैसे कैरेक्टर मुझे ज़्यादा पसंद है।
हम्म। और उस तरह के रोल्स कुछ आपकी पर्सनालिटी पे फपते भी ज़्यादा थे।
कई लोग कहते हैं अरे शत्रुघ्न सिन्हा तो हर फिल्म में शत्रुघ्न सिन्हा ही लगते हैं। मैं उनको कहता हूँ चार्ली चैपलिन हर फिल्म में चार्ली चैपलिन लगते थे, और ब्रांडो हर फिल्म में ब्रांडो लगते थे, दिलीप कुमार हर फिल्म में दिलीप कुमार लगते हैं, अमिताभ बच्चन हर फिल्म में अमिताभ बच्चन लगते हैं, शाहरुख खान हर फिल्म में शाहरुख खान लगता है।
बिल्कुल सही बात है, स्टार तो इसी का नाम स्टार है।
जब आप बन गए उसी का नाम स्टारडम है।
फिल्मों में जाने की कब से इंस्पिरेशन आई? मतलब ऐसा ऐसा कौन सा मौका था बचपन में, घर में कोई पिक्चर देखते हो, मतलब कैसे सोचा कि बस शत्रुघ्न सिन्हा मेरा नाम है, <laughs> मैं बनूंगा फिल्म एक्टर?
अगर थोड़ा थोड़ा सा वक्त दें तो मैं बताना चाहूँगा कि हम चार भाई हैं, राम राम, लखन, भरत, शत्रुघ्न।
मुझे मालूम है राम, लक्ष्मण, भरत।
मेरे पिताजी, स्वर्गीय पिताजी, उन्होंने फिफ्टीज़, अर्ली फिफ्टीज़ कहें, उस वक्त उन्होंने अमेरिका से बीएससी और एमएससी किया था। उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मेरे चार बेटे हैं, दो टॉप के साइंटिस्ट बने, वैज्ञानिक बने, और दो जो हैं बहुत बड़े चिकित्सक बने, डॉक्टर बने। अब उनका, उनकी ख्वाहिश कि दो बेटे टॉप के वैज्ञानिक बने तो बने। डॉक्टर राम सिन्हा अमेरिका में वैज्ञानिक हैं, साइंटिस्ट हैं, स्पेस साइंटिस्ट हैं। डॉक्टर लखन सिन्हा वो भी अमेरिका रहे करीब 18-20 साल, scientist, aviation scientist. Doctor Bharat Sinha London में हैं, अच्छे डॉक्टर हैं वहाँ पे, चिकित्सक हैं।
तो शत्रुघ्न को भी डॉक्टर बनना था।
और शत्रुघ्न तो कंपाउंडर बनने के लायक भी नहीं था, क्षमता नहीं थी, कैपेसिटी नहीं थी, एप्टीट्यूड नहीं था। बाद में मैं भारतवर्ष का हेल्थ मिनिस्टर बन गया, स्वास्थ्य मंत्री बन गया, वो अलग बात है।
कुछ
मैंने बचपन में एक फिल्म देखी थी श्री 420, और श्री 420 फिल्म में ही पहली झलक में ही वो गाना मेरा जूता है जापानी, उस गाने में ही मैं राज कपूर का दीवाना हो गया। दीवाना था, दीवाना हूँ और राज कपूर का दीवाना रहूँगा। और उस फिल्म के बाद मेरा एप्टीट्यूड इतना बढ़ता गया, हिम्मत नहीं होती थी, शक्ल कटी फटी और लगता नहीं था बिहार से कोई, बिहार के इतिहास में आज तक कोई स्टार नहीं बना था, <laughs> तो मुझे लगता था कैसे बनूंगा। लेकिन उसके बाद स्वांग रचना शुरू। एक ज़माने में पैंतालीस पैंतालीस लोगों की आवाज़ नकल करता था, अमीन सयानी से लेके प्राण से लेके सबके परफॉर्मेंस करता था।
अच्छा, प्राण साहब कैसे बोलते थे जरा बताइए।
अभी तो खैर <laughs> बुढ़े का तो कोई डर नहीं, खटका तो लड़की का है, कहीं वो ना मचल जाए।
हाँ तो शत्रुघ्न सिन्हा साहब, तो आप अपने बारे में बता रहे थे कि स्वांग आप रच रहे थे, लोगों की नकल उतारने में बड़े माहिर हो गए थे और मन में ठान ली थी कि फिल्मों में जाऊंगा।
कंसंट्रेशन, कोशिश, परफॉर्मेंसेस, मोनोलॉग, डायलॉग्स, किसी फिल्म के डायलॉग्स को लेके कि पृथ्वीराज कपूर कैसे बोल रहे हैं, दिलीप कुमार कैसे बोल रहे हैं, उन, उन, उनको लोगों को घर में या दोस्तों के कॉलेज में, स्कूल में सुना के बिल्कुल शब्द चित्र खींचने की कोशिश करना, ये मुझे कहीं दिशा दे रही थी। लेकिन मैं हिम्मत नहीं पड़ रही थी, मैं करूँ तो क्या करूँ। तब तक किसी ने कहा कि तुम मेडिकल कॉलेज में तुम अप्लाई कर चुके हो, तुम्हारा वेटिंग लिस्ट पे नाम है, लेकिन इसके पहले एफटीआई में क्यों ट्राई नहीं करते। उस वक्त था फिल्म इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो आज film and television institute of India, उस वक्त था film institute of India Pune.
television.
और पहली बार में ही मेरा ऑल इंडिया बेसिस पे सिलेक्शन हो गया। सिलेक्शन हो गया, मेरे पिताजी नाराज़ हुए, उन्होंने कहा ऐसा कैसे, ये एक्टिंग की ट्रेनिंग क्या होती है? और जाहिर है कि बहुत लोगों को नहीं पता है और नहीं पता था उस वक्त कि एक्टिंग की ट्रेनिंग क्या होती है।
बिल्कुल।
और मुझे इस बात की वाकई खुशी है कि मैंने कुछ सालों के अंदर में ही अपने काम से, अपने नाम से और अपने तथाकथित सफलता से मैंने अपने पिताजी को अपने ऊपर गर्व करने का मौका दिया।
वेरी गुड मैं यही पूछना चाह रहा था कि उन्होंने आपका स्टारडम एंजॉय किया कि नहीं किया?
हाँ हाँ, बहुत उन्होंने, उनको मुझ पर बहुत फ़ख्र हुआ और इसलिए ये बातें मेरे लिए बहुत अच्छी, मीठी और उत्साहवर्धक, हौसला अफजाई करने वाली यादगार है।
है। जो फ़िल्में आपने नहीं करी जो आपको ऑफ़र हुई थी, it was such an amazing list. कितनी फ़िल्में जो छोड़ी आपने, एक एक हल्की सी चर्चा उसमें हो जाए।
हाँ, बहुत से।
जैसे मुझे ध्यान है शायद दीवार,
हाँ, शोले, शोले, शोले में वो तो उन्होंने, ये तो डॉक्यूमेंटेड है, शोले में तो उन्होंने किताब में लिखा है रमेश सिप्पी ने कि वो बहुत चाहते थे।
शोले,
अब ये हमें आप कहें जजमेंट, जजमेंट मार खा गया ए, अमिताभ बच्चन का।
कौन सा रोल मिला था आपको? हम्म।
अमिताभ बच्चन का कुछ लोग ये भी चाहते थे कि मैं अमजद खान वाला रोल करूं, लेकिन जो दूध क्या बोलते स्प्लिट मिल्क, जो दूध फट गई उस पर क्या रोना, जो बात हो गई सो हो गई। इससे आपको एक अच्छा अनुभव मिलता है जीवन में, जो आप सीखते हैं क्या करना चाहिए, साथ साथ ये भी सीखते हैं क्या नहीं करना चाहिए। जीवन में जो आप ये सीखते हैं कि क्या क्या अच्छे निर्णय करने चाहिए, तो कभी ये भी सीखना चाहिए कि गलत निर्णय ऐसा नहीं लेना चाहिए, या निर्णय लेने से पहले काफ़ी सोच विचार कर लेना चाहिए।
कभी अफसोस?
पुरानी बातों पर अफसोस करने का मतलब नहीं है।
हम्म।
बहरहाल छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी।
बहुत अच्छे। शत्रुघ्न सिन्हा साहब, ये बताएं कि हमने इतने फिल्म स्टार्स की और आपकी फिल्मों की बात करी, बट हुम do you, आपके टाइम में आप सबसे ज़्यादा अगर एक हेल्दी कहें चाहे, जिससे राइवलरी रखते थे या जिस जिसको अपना सबसे बड़ा फिल्मी सेंस में रकीब मानते थे कि ओ ये बंदा है?
मुझे बहुत लोगों ने माना ऐसा, मुझे मुझसे बहुत लोगों ने ऐसी कोशिश की कि मैं दूर रहूं या मुझे दूर करने की कोशिश की। विरोध बहुत हुए, लेकिन राजनीति हो, फिल्म हो या कहीं भी हो, मैं आगे फिर ये कहना चाहूँगा इसी प्रोग्राम के ज़रिए सुनने वालों को कि महात्मा गांधी ने ही कहा था, किसी अभियान और आंदोलन को सम्मान तक पहुंचने में चार दौर से गुजरना ही पड़ता है। पहला, लोग आपका मजाक उड़ाएंगे, उपहास, they will make fun of you. अगर आपके अंदर कंसिस्टेंसी है और आप आगे बढ़े तो दूसरे दौर से गुजरना पड़ेगा, उपेक्षा, they will ignore you, don't call him, बहुत बड़ा बोर है वो, वो एक्टर बन रहा है, वो साहब नेता बन रहा है, उसको क्या बोला, छोड़ दो उसको। तीसरा दौर होगा उपहास उपेक्षा के बाद तिरस्कार, गुस्सा आ जाता है लोगों को बगैर किसी मतलब के, contempt. What does he think of himself, क्या समझता है, एक्टर बन रहा है क्या, वो नेता बन रहा है, बहुत बड़ा लीडर बन गया, कंटेम्प्ट, तिरस्कार। चौथा दौर होगा बड़ा खतरनाक, दमन, कमरे में बंद कर दो इसको, खाना मत दो, भूखे रखो इसको, मत जाने दो, टांगे तोड़ देंगे।
जब इन चारों दौर से आप गुजर जाएंगे, उपहास, उपेक्षा, तिरस्कार और दमन, तो सम्मान आपके कदम जरूर चूमेगा।
आज भी जैसे फिल्में जो बन रही हैं, कई लोग कहते हैं कि एक वापस से अच्छी फिल्में बननी शुरू हुई हैं कुछ, मे बी फिफ्टीज़ से बिल्कुल अलग जॉनर की हैं, उस तरह की नहीं हैं, डिफरेंट हैं। उस तरह से म्यूजिशियंस, म्यूज़िक डायरेक्टर्स भी थोड़े अलग हैं, ज़्यादा शायद उतने भारतीय मिट्टी से जुड़ा हुआ म्यूज़िक नहीं है जितना पहले होता था, लेकिन अभी भी हैं, ए आर रहमान साहब हैं और भी कई म्यूज़िक डायरेक्टर्स और सिंगर्स। अगेन हमें हमेशा एक बीते हुए कल की चीज़ थोड़े नॉस्टैल्जिया में चले जाते हैं, कई बार ऐसा लगता है कि वही चीज़ अच्छी लगती है जो पहले
हाँ, एक तो नॉस्टैल्जिया में बात चली जाती है लगता है, लेकिन ये भी सही है कि ज़रा आके कोई देखे तो सही कि जो दिलीप कुमार नाम के एक इंस्टीट्यूशन है, आज हम बहुत सारे लोग इंस्टीट्यूट से तो हैं, लेकिन हम में से कोई अपने आप को इंस्टीट्यूशन साबित नहीं कर पाया अभी तक। आज सत्यजीत रे एक इंस्टीट्यूशन थे, आज बड़े बड़े डायरेक्टर्स आप बना रहे हैं, अपनी फिल्में बना रहे हैं कि चोरी की फिल्में बना रहे हैं, लेकिन उनमें कोई सत्यजीत रे के जैसा इंस्टीट्यूशन कहाँ है, दूर दूर तक दिखाई नहीं पड़ रहा। दिलीप कुमार दूर दूर तक दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, मोतीलाल दूर दूर तक दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। चाहे आप अगर एक्ट्रेसेस में देखें, वहीदा रहमान को देखें, नूतन को देखें, सिर्फ नॉस्टैल्जिया की बात नहीं, काबिलियत है, क्षमता है, बहुत लोग ऐसा कर रहे हैं, आ जाएंगे कल इनमें से भी कोई गुरुदत्त और बिमल रॉय बनेंगे, क्यों नहीं बनेंगे, बनने चाहिए, आज नहीं कल बनेंगे।
बनने चाहिए, अब नहीं बने उनकी।
लेकिन इस वक्त मैं कहना ये चाह रहा हूँ, अच्छी फिल्मों के बनाने की प्रक्रिया में ज़रूरी है कि थोड़ा ओरिजिनल रहें, दूसरों का संगीत उड़ाना रोकें, दूसरों की फिल्मों की कहानियाँ, कोई कोरियन फिल्म से चुरा रहा है, कोई पाकिस्तानी फिल्म से चुरा रहा है, कोई अंग्रेज़ी फिल्म चुरा रहा है, बड़ी बड़ी फिल्मों को अवार्ड मिल जा रही हैं और पता चल रहा है कि चोरी की फिल्म है।
सही बात है।
इसलिए मैं आपके ज़रिए ये भी कहना चाहूँगा उन अच्छे मेकर्स को, नए मेकर्स को, कि एक तो ओरिजिनल रहें, और अगर ऐसा कुछ करना, इंस्पायर्ड होना है तो आप उनसे राइट्स लें ताकि आप आंखों में आंखें डाल के अपनी बात कह सकें और तब उस बात का असर ज़्यादा पड़ेगा। हमारे अच्छी फिल्में बन रही हैं ज़रूर, कुछ लोग कोशिश करो। मैं इसलिए तो पहले बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ और बहुत तारीफ़ करना चाहता हूँ शाहरुख खान की कि एक चक दे इंडिया ने एक वुमेन प्लेयर्स को लेकर, हॉकी प्लेयर्स जो हॉकी करी करी ख़त्म होता जा रहा दिख रहा था, एक तरफ तमाम लोग क्रिकेट पे लगे हुए, लकीर के फ़कीर बने हुए, क्रिकेट क्रिकेट नहीं अच्छी बात है, लेकिन क्रिकेट और भी गम है ज़माने में मोहब्बत के सिवा बहुत सारे गेम्स हैं और अपनी अपनी प्राचीन सभ्यता, प्राचीन गेम है और उसको लेके वो भी लड़कियों के जरिए बहुत अच्छा किया।
चक दे इंडिया, कमाल कर दिया एक्चुअली में।
मैं समझता हूँ इसमें बहुत शाहरुख खान ने बहुत सराहनीय और प्रशंसनीय काम किया है। मैं उनको बहुत बधाई देता हूँ कि इस इशू को लेकर स्टार होने के मामले बा, बा, बावजूद, और शायद कई लोगों की नज़रों में वो ड्राई सब्जेक्ट हो, चक दे इंडिया, लेकिन चक दे इंडिया ने ना सिर्फ संदेश दिया है दुनिया को, ना इस प्राचीन गेम को आगे बढ़ाने में बहुत हौसला अफजाई की है, बहुत लोगों को आगे बढ़ाया है, बल्कि संदेश के साथ साथ इस हौसला अफजाई के साथ साथ इसने प्रेरित किया है लोगों को ऐसे स्पोर्ट्स के मामले में और ख़ासकर महिलाओं के स्पोर्ट्स के मामले में।
अच्छा ये बताएं कि जैसे एक मेरे सामने एक सूची है आपकी को एक्ट्रेसेस की, जीनत अमान, रीना रॉय, जया भादुड़ी, मौसमी चैटर्जी, इन चारों में टैलेंट के हिसाब से अगर आप नंबर देंगे तो किस हिसाब से देंगे? मतलब कौन नंबर एक, दो, तीन, चार? जीनत, रीना रॉय, जया भादुड़ी, मौसमी चैटर्जी।
सबसे फेवरेट को स्टार और हीरोइन मुमताज़ है, मुमताज़ थी और मुमताज़ रहेगी, इसलिए कि मुमताज़ ने जो मेरे जीवन में योगदान दिया है और ख़ासकर उस घड़ी में जिस घड़ी में मुझे बहुत ज़रूरत थी, वो योगदान किसी ने नहीं दिया है। इसलिए अगर मुमताज़ मुझे आज आधी रात को भी याद करे, किसी भी वक्त याद करे, तो मैं आज भी मुमताज़ के लिए बिल्कुल दौड़ता भागता और हाफता हुआ जाऊंगा। और यही वजह है कि जब मुमताज़ की री एंट्री हुई थी फिल्मों में, तो उसकी उस फिल्म में, आंधियाँ फिल्म में हीरो मैंने ही किया उसके साथ अपोजिट काम। जया बच्चन के साथ मैंने काम किया है। जया बच्चन एक इंटेलिजेंट एक्ट्रेस हैं और मौसमी चैटर्जी बहुत टॉकेटिव लेकिन बहुत टैलेंटेड एक्ट्रेस है। Reena Roy very hard working actress है। उसको ये जी जी वेरी हार्ड वर्किंग, और उफ, वो हार्ड वर्किंग और मैं हार्डली वर्किंग।
आपके साथ बहुत फिल्में करी रीना रॉय ने, आपका बड़ा नाम भी जोड़ा गया रीना रॉय के साथ।
और ज़ीनत अमान डिज़ाइन में, फैशन में, स्टाइल में मैं समझता हूँ उन्होंने अपनी पहचान बनाई, अपना नाम बनाया ज़ीनत अमान ने।
जीनत अमान और परवीन बॉबी उस टाइम की दो बिल्कुल जिस जिनको हम आज कह सकते हैं एकदम मॉडर्न लड़कियां आई थी शायद इंडस्ट्री में।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ बहुत अच्छे, एक अलग ख़ास जगह बनाई उन्होंने। और एक बात और भी है, ज़ीनत और परवीन बाबी ने डिग्निटी के मामले में भी और अपनी रिस्पेक्टेबिलिटी के मामले में भी एक अच्छी छाप छोड़ी इन लोगों ने।
हम्म, आप रिस्पेक्टेबिलिटी और डिग्निटी की बात करें शत्रुघ्न सिन्हा साहब, इतनी आपने दुनिया देखी है फिल्म इंडस्ट्री की नज़र में, सच में लड़की के लिए मुश्किल होता है क्या ये सब डिग्निटी और रिस्पेक्टेबिलिटी बना के रखना? लोग इतनी बातें करते हैं फिल्म दुनिया के बारे में, is it really so tough?
ये
Because you mention this that इन्होंने बना के रखी
मुझसे कई लोग पूछते हैं और आज भी आपके आने से पहले कुछ पूछ रहे थे लोग कि फिल्मों में क्या कास्टिंग काउच चलता है क्या, या फिल्मों में क्या इस तरह की डिग्निटी और रिस्पेक्टेबिलिटी के मामले में मुसीबत आती है क्या? बिल्कुल नहीं। मैं समझता हूँ पहली बात तो कोई भी लाइन इन बातों से वंचित नहीं है, चाहे मीडिया हो, जर्नलिज्म हो, कॉरपोरेट सेक्टर हो, कहीं भी हो, उस डिग्री का फ़र्क होता है। ए, और इतना कहने के बाद बी कहना चाहूँगा, लेकिन निर्भर करता है इंसान पे।
व्यक्ति पे।
आज तक मुझे मुझे तो कोई ऐसा नज़र नहीं आया, चाहे मैं समझता हूँ बहुत सारे अपने हीरोइंस का भी, भी नाम लिए, क्या इनके साथ कोई इस तरह की हरकत कर सकता है या कर सकता था? कभी नहीं।
इतनी आपकी लड़कियां दीवानी रहीं,
ओ
ज़बरदस्त, सबसे क्रेजी फ़ैन कौन थी आपकी?
देखिए, एक क्रेजी फ़ैन ने तो मेरा बेड़ा गर्क कर दिया, उससे तो मेरी शादी हो गई, तो वो तो कहानी ख़त्म हो गई, शुरू होने के पहले ही ख़त्म हो गई। वो मुझे लगा कि सब कुछ होगा, लेकिन वो तो कहते हैं ना, लव जो है वो पहले शादी के बाद पहली कैजुअलिटी तो लव होती है ना, तो वो तो हो गई, क्रेजी फ़ैन जो रही। लेकिन वैसे बहुत सारे हुए और मैंने एक कोशिश ज़रूर की कि बहुत सारे हुए, यहाँ भी हुए, देश में, विदेश में, कुछ ने शादी की तो बहुत बुरी तरह से की या कुछ ने शादी की ही नहीं, वो रात तक नहीं। अलग मैं समझाता हूँ कि रियल लाइफ और रियल लाइफ के डिफरेंस को समझना, और मैं चाहता हूँ सब समझें कि रियल लाइफ, और भाई जब तुम्हारा अपनी अपनी अपना अपनी ज़िंदगी है, चाहत के नाम पे बर्बाद मत करो। चाहत तो है,
तो मतलब ऐसे लोग हैं बर्बाद जिन्होंने शादी नहीं करी आपके नाम पे अभी तक।
अब नहीं की तो अब अब पहले की नहीं होगी, अब हो नहीं पा रही होगी, <laughs> ये भी हो सकता है, लेकिन हाँ ऐसा भी है।
बिल्कुल है।
लेकिन मैं इस बात को बहुत अहमियत नहीं देता हूँ, और मैं तो समझाने की कोशिश करता हूँ कि love for your liking should be constructive, creative, destructive नहीं होना चाहिए।
but किसी ने but किसी ने अब शत्रुघ्न सिन्हा का एक एक दिन को अगर हम ब्रेक करें तो किस तरह से होता है? मतलब क्या शत्रुघ्न सिन्हा सच में जैसे हम पढ़ते हैं फिल्म स्टार्स मतलब दोपहर एक बजे उठते हैं <laughs> या सवेरे सवेरे उठ गए नहीं योगा एक्सरसाइज वगैरह मतलब how do you spend your day how do you plan your day?
देखिए, पहली बात तो जो स्टार्स के बारे में सुनते हैं वो देर से उठते वगैरह हैं, उनका कारण होता होगा अगर रात में देर से सोते हैं या रात में देर तक शूटिंग करते हैं या काम हो या नाइट शिफ्ट हो, तो जाहिर है अगर चार बजे सवेरे तक काम करेंगे तो सवेरे आठ बजे नहीं उठेंगे वो। इसलिए मैं इस बात को खुद मानता था और आज भी मैं कहता हूँ कि अगर और कुछ नहीं हो सकता है तो कम से कम सबको योगा और प्राणायाम ज़रूर करना चाहिए। आज भी इस उम्र में और इतने लोगों, हज़ारों लोगों के सामने कहता हूँ, कोई आके चेक कर ले, मेरा ब्लड प्रेशर इतने स्ट्रेस स्ट्रेन के बावजूद, दौड़ भाग की ज़िंदगी के बावजूद, आज मेरा ब्लड प्रेशर वही है जो एक बारह साल के बच्चे का होगा, वन ट्वेंटी एटी। और लोगों ने माना नहीं बात को, कई लोगों ने चेक भी किया, फंक्शन में ही या फंक्शन के बाद आके चेक किया, रात के एक बजे भी किया और दो बजे भी किया, वन ट्वेंटी एटी।
क्या बात है।
ना कोई कॉन्टैक्ट लेंस, ना कोई चश्मा, नज़दीक की चीज़ पढ़नी हो, दूर की चीज़ देखनी हो, कुछ नहीं, कोई दिक्कत नहीं है।
अरे वाह।
और ये इसमें समझता हूँ बहुत बड़ा इसका कारण, बहुत बड़ा योगदान, कंट्रीब्यूशन है कि मैंने 25 साल से भी ज़्यादा आज रेगुलरली नहीं कर पा रहा हूँ। उस बात का मुझे अफसोस है। राजनीति में आने के बाद मुझे एक ही चीज़ का अफसोस है कि मैं ढंग से नियमित रूप से योगा नहीं कर पा रहा हूँ। फिर भी जब मौका मिलता करूँगा, और मैं चाहता हूँ सुनने वाले भी इसको अपने जीवन शैली में डालें, अपने आप को ढालें योगा से, कम से कम अपने आप को मजबूत करें। आज कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है।
तो ये है सीक्रेट आपकी जवानी का शत्रुघ्न सिन्हा साहब, खूबसूरती का।
खूबसूरती का राज है भाइयों बहनों, अमीन सयानी की आवाज़ में खूबसूरती का राज है, योगा कीजिए। या राजकुमार साहब की आवाज़ में जानी योगा करें, योगा योगा और सिर्फ योगा, और समय बच जाए तो थोड़ा प्राणायाम भी कीजिए जानी।
क्या बात है। आने वाले दिनों में मेरा आखिरी सवाल बीबीसी एक मुलाकात में, आने वाले दिनों में हम लोग शत्रुघ्न सिन्हा से क्या एक्सपेक्ट करें?
बस मैं मैं यही कोशिश कर रहा हूँ और यही कोशिश करता रहूँगा कि जहाँ भी रहूँ, जिस हाल में रहूँ, जब भी रहूँ, लोगों के लिए रहूं, लोगों के लिए कुछ करता जाऊं, लोगों के चेहरे पे मुस्कान में इजाफा ला सकूं, एक मुस्कान ला सकूं, उनके आंसू पोंछने में कुछ हद तक भी कामयाब हो सकूं, तो मैं समझूंगा मेरा जीवन सार्थक है।
शत्रुघ्न सिन्हा साहब ने इतने प्यार से हमारे को टाइम दिया, इतने दिल खोल के हमसे बात करी। It has been such a pleasure and privilege sir speaking to you. Thank you very much.
God bless you. I am very happy indeed कि आपने हमें बुलाया, इतना मौका दिया और अपने दोस्तों से, चाहने वालों से, सुनने वालों से, श्रोताओं से बात करने का मौका दिया। ये मुलाकात मुझे याद रहेगी और मैं अपने तमाम सुनने वाले श्रोताओं को कहना चाहूँगा कि जैसा भी हूँ, अच्छा हूँ, बुरा हूँ, आपका हूँ, आपका था और आपका ही रहूँगा। धन्यवाद and long live you.
क्या बात है sir, thank you very much.
Thank you.